Welcome to my channel. और आज हम Question Paper 2018 के न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे। अब जैसे नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारे पास, इसको सोल्व करेंगे, लेकिन ये न्यूमेरिकल है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्यों है, अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, देखो अब यहाँ पर इंटीग्रेशन निकालना है। सबसे पहले तो आपने किस तरीके से सोचना वो आपको पता होना चाहिए। जैसे न्यूमेरिकल है डेफिनेट इंटीग्रल का, ये कहाँ से पता चली ये बात, इस चीज़ को देख करके लिमिट दी हुई है इस वजह से, सही है। इसके बाद सिंपली आपको बता था कि डेफिनेट इंटीग्रल के प्लस टू क्लास में तीन तरह के न्यूमेरिकल मिलते हैं नॉर्मली। कौन कौन सी, एक तो न्यूमेरिकल इस तरीके से कि वो लिमिट एज ए सम वाली चीज़, ठीक है ना, वो मतलब ये वर्ड डायरेक्ट गिवन होता है न्यूमेरिकल में, यहाँ पर नहीं है, तो ये केस गया। उसके बाद एक एक्सरसाइज थी आपके पास प्रॉपर्टी वाला कंसेप्ट, सही है, और उसके बाद एक कंसेप्ट था एरिया वाला। अब न्यूमेरिकल में एरिया की भी बात नहीं हो रही, ये दो की तो बात नहीं हो रही, इसलिए गई, ठीक है। अब क्या प्रॉपर्टी अप्लाई हो सकती है, सबसे पहले आप इसको ये सोचो प्रॉपर्टी, और प्रॉपर्टी क्या थी, सिंपली एक इस तरीके से नहीं प्रॉपर्टी थी, जैसे मतलब जैसे इस तरीके से समझना चाहो आप यहाँ पर, जैसे यहाँ पर ये है जीरो, ठीक है ना, मतलब जीरो से ए कोई फंक्शन हो एफ एक्स के हिसाब से, तो इंटीग्रेशन निकालना होता हमने, लिमिट एज it is रहती है, फंक्शन में चेंज हो जाता है, किस तरीके से चेंज हो जाता है, दोनों लिमिटों का सम। ये मतलब एक टाइप, एक तरीके से प्रॉपर्टी का सब केस था। सब केस का मतलब यहीं पर ए और बी के हिसाब से आप समझ सकते हो, कहने का मतलब ये चीज़। तो ए और बी के हिसाब से समझना चाहते हो तो क्या है, सबसे पहले लिमिटों का सम कर दो और माइनस साइन जिसके रिस्पेक्ट में हमने इंटीग्रेशन सोल्व करना है, तो एक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से एक ये प्रॉपर्टी थी, मतलब इसी का सब केस है कि नीचे वाली लिमिट जीरो हो जाए, वो वाली चीज़, सही है। अब यहाँ पर सोचो, अगर हमने दोनों लिमिटों का सम किया, zero plus pi by four कितना होगा, पाई बाई फोर, और माइनस एक्स, मतलब फंक्शन में जहाँ पर एक्स दिखेगा वहीं पर ये चीज़ पुट करनी है, इस बात का ये मतलब हुआ। तो यहाँ पर समझने के लिए जैसे साइन एक्स है तो हमारा रिजल्ट पता क्या आएगा, एक तरीके से साइन ऑफ एक्स की जगह दोनों लिमिटों का सम पाई बाई फोर माइनस जिसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन सोल्व करना है। तो इस तरीके से हाँ प्लस में ये चीज़ें भी आएंगी, केवल हम सिंपली समझने यहाँ पर समझ रहे हैं साइन एक्स वाली चीज़, ठीक है ना, साथ में और जहाँ पर भी एक्स है वहाँ पर भी चेंज होगा, वो एक अलग बात है। अब इसके बाद थोड़ा सा सोचो, क्या ये चीज़ काम की है, पाई बाई फोर मतलब फोर्टी फाइव डिग्री, पाई होता वन एट्टी डिग्री, तो मतलब लेकिन साइन मतलब कोई भी ट्रिग्नोमेट्री रेशो नाइन्टी के मल्टीपल के हिसाब से चेंज होते हैं। नाइन्टी के मल्टीपल, एक तो वो ओड सीरीज थी ये वाली, मतलब वन एटी ऐड करते रहो राइट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में वन एटी माइनस करते रहो, ठीक है ना। एक इवन मल्टीपल वाली सीरीज थी, मतलब ये 180 राइट हैंड साइड में 180 प्लस करते चले जाओ, लेफ्ट हैंड साइड में 180 माइनस करते चले जाओ, सही है। लेकिन ये तो कभी भी नहीं आता, मतलब 45 वाली चीज़, मतलब इस चीज़ का कोई फ़ायदा है नहीं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए यहाँ पर डेफिनेट इंटीग्रल में और ये प्रॉपर्टी वाला कंसेप्ट क्यों नहीं अप्लाई हो सकता। एक तो ये चीज़ न्यूमेरिकल को इम्पोर्टेंट बनाती है, सही है। तो इसके बाद कैसे बताता, मतलब कोई न्यूमेरिकल इन तीनों कंडीशनों से ना हो तब क्या करना था, सिंपल सी बात है, सबसे पहले इंटीग्रेशन करो, ठीक है ना, और उसके बाद फिर लिमिट पुट कर दो। सिंपली ये चीज़ बताई थी आपको। तो न्यूमेरिकल पहली बात तो नॉर्मल में से नहीं है, नॉर्मल कंडीशन में तो तीन केस मिलते हैं, तो मतलब थोड़ा सा स्पेशल है, सही है। अब इसके बाद मेन है न्यूमेरिकल फिर से इम्पोर्टेंट बनेगा और वो है ये वाली चीज़ इंटीग्रेशन की वजह से। तो जैसे अब इसके बाद, ठीक है ना, अब इसके बाद ये सोचो इंटीग्रेशन कैसे सोल्व हो सकता है, सही है। अब न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट देखो, अब यहाँ पर टाइप थी प्लस टू क्लास में इस तरीके की पांच टाइप बताई थी आपको, ठीक है ना, वो प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो आप उनके मतलब वर्किंग रूल, जैसे अलग अलग से। एक तो ये थी कि नीचे a plus b cos x का हो रिजल्ट, मतलब इसका इंटीग्रेशन सोल्व करना हो कभी आपने। एक ये टाइप थी मतलब साइन एक्स हो जाए, ठीक है ना, इस तरीके से। एक टाइप ये थी कि नीचे a sine x plus b cos x और समथिंग कांस्टेंट, तो इस तरीके से, सही है। दो टाइप और थी आपके पास इस तरीके की, मतलब एक ये थी कि ए साइन एक्स प्लस का बी कोस एक्स और नीचे डी साइन एक्स, यहाँ पर सी कह सकते हैं आप, ठीक है ना, और प्लस का डी कोस एक्स, इस तरीके से इसका इंटीग्रेशन सोल्व करना हो। या फिर एक टाइप आपके पास ये रहती है कि इंटीग्रेशन जैसे यहीं पर ऊपर कांस्टेंट आ जाए, ठीक है ना, तो मतलब ए साइन एक्स प्लस का बी कोस एक्स, तो जैसे सी ऊपर मतलब कांस्टेंट टर्म भी साथ में हो, सही है। इसी तरीके से ये कांस्टेंट बदल दो मतलब पैटर्न, तो मतलब डी साइन एक्स प्लस का ई कोस एक्स प्लस का एफ, इस तरीके से इसका इंटीग्रेशन आपने सोल्व करना हो, सही है। तो मतलब ये टाइप है, सही है। अब पहली बात तो आपको ये पता, ये तो दिख रहा होगा ना, ये पहले तीन केस तो गई, क्यों गई, ऊपर समथिंग है, मतलब वन से अलग है, इस बात का ये मतलब था, ठीक है। हाँ, इनके जो जो वर्किंग रूल है वो आप प्लेलिस्ट के अंदर चेक कर सकते हो। तो ये तीन कंडीशन क्यों गई, डायरेक्ट दिख रही है। अब इसके बाद थोड़ा सा सोचो, क्या ये टाइप हो सकती है? इस टाइप में साथ के साथ में कांस्टेंट नहीं है, नीचे जैसे कांस्टेंट का मतलब जहां पर ये वर्ड ना हो, एक्स ना हो, ठीक है, तो मतलब 16 मतलब कांस्टेंट वाली टाइप, मतलब न्यूमेरिकल इस तरीके का एक तरीके से दिख रहा हमें, सही है, इस तरीके का दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर आधा ही दिखेगा आपको, मतलब ऊपर तो कांस्टेंट नजर आ रहा होगा, सही है। हाँ, एक आप इस छोटी सी बात में कंफ्यूज मत रहना, ये मतलब प्लस के सिंबल क्यों, ये छोटी छोटी चीजें तो एडजस्ट कर सकते हो, सही है, मतलब जैसे सिंपली आप यहाँ पर ये सोच लो, जैसे माइनस का टू लिखा हो, ठीक है ना, वो सिंपली आप चेंज कर सकते हो इस तरीके से प्लस सिंबल के हिसाब से, ठीक है ना। ये मतलब इन छोटी छोटी बातों में कंफ्यूज मत रहना कभी भी, सही है। अब न्यूमेरिकल इस टाइप से सोल्व हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा सोचो, ऊपर तो फिर भी ये चीज़ नज़र आ रही है हमें, ठीक है, लेकिन नीचे कांस्टेंट है, उसके बाद ये चीज़ ये चीज़ न्यूमेरिकल को इम्पोर्टेंट बना रही है। मतलब साइन एक्स और कोस एक्स की टर्म अलग होनी चाहिए थी। टर्म का मतलब टर्म पता चलती बीच में प्लस माइनस के सिंबल से, छोटी छोटी बातें, सही है। तो मतलब ये वाली कंडीशन काम की, ठीक है ना। अब थोड़ा सा सोचो, अब हमने बनानी पड़ेगी, मतलब इस साइन टू एक्स को चेंज करो। सबसे पहले तो जिसके दिमाग में ये इतनी बात की जगह केवल एक बात आ रही हो नजर, कौन सी, इंटीग्रेशन को जो आसान बनाएगी। क्या बताता सबसे पहले, एंगल बराबर होने चाहिए। पहली तो ये कंडीशन है, जब भी ट्रिग्नोमेट्री हो हमेशा ही एंगल बराबर होने जरूरी है, ये काम की बात है, ठीक है। उसके बाद ये सारे कंसेप्ट चलेंगे इंटीग्रेशन वाले, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ नजर आ रही होगी, यहाँ पर एंगल है टू एक्स और ऊपर है केवल एक्स, तो मतलब एंगल सेम बनाओ। सबसे पहले तो ये बात आपको नजर आनी चाहिए, ये टाइप फिर भी दिमाग में न आए तब की बात है ये, ठीक है ना। तो मतलब यहीं पर जैसे सिंपली समझने की अब बात करते हैं आपके साथ अल्टरनेट चॉइस की, मतलब क्या क्या चॉइस बन सकती है न्यूमेरिकल को सोल्व करने के लिए, सही है। पहले तो ये डेफिनेट इंटीग्रल वाला ये सारी बातें हो चुकी है कि यहाँ से न्यूमेरिकल क्यों नहीं सोल्व हो सकता। अब यहाँ पर क्या किस किस तरीके से आप सोच सकते हैं न्यूमेरिकल को। एक तो इसको इस तरीके का बना लें, ऊपर तो है मतलब नीचे वाले को चेंज कर लें। साइन टू एक्स का फॉर्मूला होता है, देखो ये छोटी छोटी बातें तो अब याद रखनी पड़ेंगी, टू साइन एक्स और कोस एक्स, इस तरीके से प्लस वन क्लास का फॉर्मूला। इस फॉर्मूले की खास बात है एंगल ऑफ हो जाता है, सही है। और यही चाहिए हमें एक तरीके से, मतलब एक्स चाहिए था एंगल, ठीक है ना, ये भी कह सकते हो आप यहाँ पर। तो इस हिसाब से समझ लो आप, मतलब इस टाइप के हिसाब से बात करें हम, ठीक है ना। ये आप ही ऊपर वाले रिजल्ट तो हमें सेम दिख रहा है, इसलिए उसके बारे में बात नहीं करेंगे न्यूमेरिकल में, ठीक है ना। ये सेम दिख रहा है इस वजह से। तो केवल नीचे वाला जो है सिक्सटीन प्लस नाइन, जैसे नीचे है सिक्सटीन प्लस का nine sine two x, sine two x की जगह हम ये फॉर्मूला पुट कर सकते हैं two sine x cos x, इस चीज़ का इंटीग्रेशन सोल्व करना हमने, सही। मतलब ये टाइप इस तरीके की होनी भी तो चाहिए ना, इसलिए इसको बनाओ। तो अब इसके बाद क्या सोच सकते हो कि जैसे साइन एक्स और कोस एक्स की टर्म अलग चाहिए, मतलब मल्टीप्लाई में ना हो, मल्टीप्लाई में है तो मतलब अलग अलग करो। तो क्या करें, एक को कन्वर्ट कर लेते हैं। कन्वर्ट कर सकते हो आप इस फॉर्मूले से कि sine square theta plus cos square theta one होता है। छोटी छोटी बातें, सही है। तो यहाँ से किसी एक को कन्वर्ट करके सोचो तो क्या आ जाएगा यहीं पर कि जैसे नीचे के हिसाब से ऊपर वाला सेम है, ठीक है ना, नीचे वाले को चेंज करना हमने, तो जैसे इसको आप 18 लिख सकते हो, ठीक है ना, और साइन एक्स एक को चेंज कर लो तो दूसरा कितना हो जाएगा कोस एक्स, तो यहाँ से कोस एक्स मतलब one minus sine square x का स्क्वायर रूट हो जाएगा। छोटी सी बात है, इस तरीके से हो जाएगा सबसे पहले। फिर ये इस साइड प्लस का है, कैंसिल होके उस साइड माइनस का चला जाएगा, फिर स्क्वायर हटाना पड़ेगा, हमने केवल कोस एक्स की वैल्यू निकालनी है इस वजह से, तो इस तरीके से सही है। तो वो अब इसके बाद फिर से वही काम की बात है, पहली तो कि जब भी मतलब इवन पावर हटेगी प्लस माइनस का सिंबल आता है, आपकी ये बात सही है। एक तो इस न्यूमेरिकल को ये चीज़ इंपॉर्टेंट, मतलब इस कंडीशन में न्यूमेरिकल फिर से इंपॉर्टेंट बन रहा है कि यहाँ पर कौन सा केस लेके चलना है, ठीक है ना। यहाँ पर कहीं पर भी ये चीज़ डिसाइड होती है मतलब कंडीशन के हिसाब से, और कंडीशन है एंगल वाली, लेकिन वो चीज़ भी कहीं पर भी न्यूमेरिकल में डिफाइंड नहीं है। मतलब एक्स का क्या इंटरवल है, कहने का मतलब जो भी इंटरवल हो, ओपन क्लोज इंटरवल, उसके हिसाब से चीज़ डिसाइड हो सकती है कि मतलब वहाँ पर कोस एक्स पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा, सही है। तो मतलब हाँ, फिर भी जैसे जीरो से पाई बाई फोर था न्यूमेरिकल, जीरो से पाई बाई फोर, तो पहला क्वाड्रेंट फर्स्ट क्वाड्रेंट है ये वाली चीज़ zero ninety one eighty two seventy इस तरीके से, और ये था first quadrant, second, third, fourth, तो मतलब यहाँ पर है, ठीक है ना। पाई बाई फोर का मतलब फोर्टी फाइव डिग्री, तो इस वजह से मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात हो रही है। तो चलो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और ये ट्रिक थी आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, और ए का मतलब था ऑल पॉजिटिव, तो मतलब कोस एक्स भी पॉजिटिव होगा। चलो ये बात हुई, यहाँ पर प्लस का केस आएगा, ठीक है ना। ये मतलब इस तरीके समझ लो, ये टर्म अलग नहीं है अभी, इनटू में था इस वजह से, ठीक है। तो इस तरीके से अब इसके बाद, लेकिन यहाँ पर फिर से काम नहीं चलेगा, क्यों? साइन एक्स और कोस एक्स की टर्म अलग होनी चाहिए। कब हो सकती थी कि हम अंदर मल्टीप्लाई कर लें, हम अंदर मल्टीप्लाई कर लें, लेकिन वो पॉसिबल है नहीं। इस चीज़ की तो पावर है वन, इसकी पावर है स्क्वायर रूट का मतलब one by two, direct multiply possible नहीं है, तो इस वजह से मतलब इस टाइप से न्यूमेरिकल सोल्व नहीं होगा, ठीक है ना। ये छोटी छोटी बातें आप निकाल रहे हो वो एक अलग बात है, मतलब ये फॉर्मूले याद रखने वाली चीज़ सही है। फिर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट वाली बात है, ये वाली कि कौन सा केस आएगा, फिर भी न्यूमेरिकल इससे सोल्व नहीं हो सकता क्योंकि पावर अलग अलग आई, तो फिर न्यूमेरिकल कैसे सोल्व होगा। हाँ इतना सोचा वो एक अलग बात है, ठीक है ना। इस टाइप से सोचना जरूरी है कि प्लस टू क्लास में इंटीग्रेट मतलब इस ट्रिग्नोमेट्री की इस तरीके से पांच टाइप होती है, तो उनमें से एक ये बन सकती थी, लेकिन यहाँ पर एंड हो जाएगी। तो इस न्यूमेरिकल को कैसे सोल्व कर सकते हैं, तो जैसे अब इसके बाद, ठीक है ना, अब बात करते हैं न्यूमेरिकल की तीसरी चॉइस। पहली चॉइस तो थी ये डेफिनेट इंटीग्रल वाला कंसेप्ट, दूसरी चॉइस न्यूमेरिकल की ये पांच टाइप भी अप्लाई नहीं हो सकती, उनमें से कोई भी एक, सही है। अब बात करते हैं तीसरी टाइप की, न्यूमेरिकल किस तरीके से सोल्व हो सकता है। यहाँ पर देखो जैसे इंटीग्रेशन जो लिमिट है वो एक अलग बात है, ठीक है ना। सबसे पहले इंटीग्रेशन सोल्व करना हमने, तो sine x plus cos x, तो जैसे पहली बात तो ये तो चेंज करना ही पड़ेगा, एंगल बराबर होने ज़रूरी है, काम की बात है ये, ठीक है ना। तो ये पुट तो करना पड़ेगा ही हमें, तो इस तरीके से, सही है। अब इसके बाद तो जैसे एक तो आप यहीं पर एक काम कर सकते हो क्या, कि जैसे हमने हमें ये पता है कि कौन किसका डिफ्रेंसिएशन है, इतनी बात पता है, तो मतलब साइन एक्स को जैसे सिंपली साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन, देखो ये फॉर्मूले तो याद रखने पड़ेंगे आपको इस तरीके से, और कोस एक्स का होता है माइनस ऑफ साइन एक्स, ठीक है ना। ये छोटी छोटी बातें नहीं बताई थी याद रखने की कि सी से शुरू होने वाले फॉर्मूले में हमेशा माइनस का साइन आता है, ये छोटी छोटी बातें बताई थी, वो आप प्लेलिस्ट के अंदर चेक कर लेना, सही है। तो इस तरीके से तो यहाँ पर, ठीक है ना, एक तो यहीं पर सिंपली तो आप ये सोच सकते हो, एक तो सबसे आसान चॉइस तो ये कि कौन किसका डिफ्रेंसिएशन है, कि मतलब एक चॉइस ये बन सकती है इनडायरेक्टली कि पुट कर दे किसी एक को, एक तो मतलब अब ये मत कंफ्यूज होना कि कौन से को पुट करना है, किसी एक को पुट करके देख लो क्या बन रहा है। साइन एक्स को पुट कर लिया टी, ठीक है ना, केस वही है, मतलब कोस एक्स आपके ऊपर है, सेम चीज़ है वो तो, इसमें दो सब चॉइस है वो एक अलग बात है इस चॉइस के अंदर, ठीक है ना। तो अगला काम क्या होता है पुट वाले मेथड में, सब्सटीट्यूशन मेथड में differentiation with respect to x, तो साइन एक्स का कोस एक्स, अगला टी का डी टी और डिवाइड वाला डी एक्स यहाँ पर, तो इस तरीके से, सही है। तो अब यहाँ पर क्या हो सकता है, जैसे sine x plus cos x, लेकिन यहाँ पर फिर से वैल्यू निकालनी पड़ेगी हमें, ठीक है ना। मतलब जैसे इस हिसाब से ये सोल्व तो कर लिया, लेकिन उस चीज़ का फ़ायदा होगा नहीं, न्यूमेरिकल और मुश्किल बनेगा। क्यों? अगर सिंपली इस तरीके से चले तो जैसे साइन एक्स की जगह पुट किया हमने टी, फिर कोस एक्स, कोस एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी यहाँ पर, ठीक है ना, कोस एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो सिंपली कह सकते हैं आप, और मतलब कोस एक्स की वैल्यू क्यों निकालनी पड़ेगी, पहले तो ये बात पता होनी चाहिए। पुट करने के बाद नए मतलब नए इंटीग्रेशन में हमें पहला वाला वेरिएबल नज़र नहीं आना चाहिए, मतलब एक्स कहीं पर भी, तो यहीं से एक्स मतलब कोस एक्स निकालो, तो वही फॉर्मूला पुट कर सकते हो आप, sine square theta plus cos square theta, वो वाली चीज़ इज इक्वल टू वन, वहाँ से ये वैल्यू निकल आएगी, सही है। तो मतलब इससे और न्यूमेरिकल लेंथ होगा। फिर डी एक्स, डी एक्स की वैल्यू यहाँ से पुट होगी, डी टी डिवाइड वाली कोस एक्स, कोस एक्स की फिर से ये वैल्यू पुट करनी, मतलब इस टाइप से न्यूमेरिकल होगा लेंथी, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर हम कोई फ़ायदा है नहीं अगर डायरेक्ट एक को लेकर के चले तो। अब यहीं पर सबसे पहले तो जिसको ये चीज़ नज़र आ रही है उसको ये बात पता होनी चाहिए कि हमें cos x into d x मिल जाए तो अच्छी बात है, दिख रहा है ना cos x into d x, लेकिन अलग अलग के साथ आएगा, मतलब इसको ब्रेक कर लो सबसे पहले, सही है। तो ये तीसरी चॉइस समझ में आ रही है ना आपको, ये तीसरी चॉइस क्यों, मतलब इस क्यों फायदे की नहीं है, तो मतलब ये चीज़, ये फैक्टर नहीं है इस वजह से। तो एक तो मतलब फोर्थ चॉइस यहीं पर क्या बन जाएगी न्यूमेरिकल को सोल्व करने के लिए, यहीं पर कह सकते एक्चुअल में चॉइस अब चालू होना शुरू होंगी। अब तक तो था न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट। अब एक काम तो क्या कर सकते हो आप, जैसे अलग अलग कर लो, तो एक बार तो साइन एक्स के मतलब इंटू में डी एक्स और नीचे फैक्टर आएंगे, अलग अलग का करना, करने का मतलब ऊपर जैसे दो टर्म है तो अलग अलग के नीचे लिख लो, तो कहने का मतलब हाँ यहाँ पर नाइन इंटू टू कर लेते हैं, तो इस तरीके से सही है। फिर ये प्लस का साइन ये वाला, और एक बार ऊपर कोस एक्स साथ में डी एक्स और नीचे यहाँ पर भी वही फैक्टर आएगा, तो इस तरीके से। तो न्यूमेरिकल को सोल्व करने के लिए पहली टाइप बनती है ये वाली, सही है। तो यहाँ से हाँ इसके बाद पुट कर लो, तो जैसे यहाँ पर ऊपर साइन एक्स डी एक्स आ रहा है तो इस केस में कोस एक्स को पुट कर लेना, पुट कर लेंगे कोस एक्स को जैसे टी के बराबर, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगला काम वही differentiation with respect to x, तो कोस एक्स का फॉर्मूला होता है माइनस साइन एक्स, ठीक है ना, डी टी का टी का डी टी डिवाइड वाला डी एक्स यहाँ पर चला जाएगा, सही है। इस केस में पुट कर लेंगे हम मतलब साइन एक्स को, ताकि ये ऊपर वाला डी टी में कन्वर्ट हो जाए इस वजह से, ठीक है ना। साइन एक्स को चलो जेड पुट कर लेंगे इस केस में, टी पुट कर लिया था इस वजह से, सही है। तो यहाँ पर हो जाएगा साइन एक्स का कोस एक्स और जेड का डी जेड डिवाइड वाला डी एक्स यहाँ पर। तो इंटीग्रेशन हमारा बदल चुका होगा किसमें, जैसे यहाँ पर समझने के लिए integration sine x into d x, तो मतलब कह सकते हो आप minus of d t, minus sign बार ले सकते हैं, ठीक है ना। और नीचे sixteen as it is plus का एटीन, उसके बाद sine x into cos, cos x को तो चलो टी पुट किया है, फिर साइन एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी और साइन एक्स की वैल्यू होगी वही उसी फॉर्मूले से sine square theta plus cos square theta is equal to one, वहाँ से वैल्यू निकालनी पड़ेगी, सही है, इस तरीके से। इसके बाद और बीच में ये प्लस वाला साइन और यहाँ पर इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ऊपर जैसे cos x into d x ये ऊपर डी जेड हो जाएगा, डिवाइड में सिक्सटीन प्लस का एटीन, ठीक है ना। और sine x into cos x, sine x को तो जैसे पुट किया था जेड, फिर से कोस एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी उसी फॉर्मूले से, तो ये आ जाएगी। अब ये तो समझ में आ रहा होगा ना, इवन पावर हटेगी वो प्लस माइनस वाला, मतलब यहाँ पर केवल एक का केस क्यों लेके चल रहे हो, इस वजह से, ठीक है ना, लिमिट की वजह से, न्यूमेरिकल में इनडायरेक्टली गिवन है इस वजह से।
तो इस तरीके से अब इसके बाद न्यूमेरिकल फिर से यहाँ पर कंफ्यूजन, मतलब कंफ्यूजन क्रिएट करेगा आपको, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट टी की मल्टीप्लाई पॉसिबल नहीं है इस वजह से, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी वो टाइप, कोई भी टाइप यहाँ पर अप्लाई नहीं हो सकती क्योंकि मल्टीप्लाई नहीं हो सकती इस वजह से, तो ये भी फर्स्ट चॉइस नहीं हो सकती, ठीक है ना। मतलब ये पहले चार तरीके बन सकते थे लेकिन अलग-अलग तरीके की प्रॉब्लम आ रही है। तो सबसे पहले तो ये सारी की सारी जो सोचना ही जरूरी है, तभी न्यूमेरिकल इम्पोर्टेंट दिखेगा, सही है। तो इस तरीके से अब आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि मतलब देखो इतना तो न्यूमेरिकल में होगा ही, ये पहला स्टेप तो करना जरूरी है, ठीक है ना। क्यों? ये तो कन्वर्ट करना पड़ेगा एंगल को बराबर करने के लिए, एंगल बराबर बनाने पड़ेंगे इस वजह से, सही है। उसके बाद सोचा हमने कि मतलब एक तो टाइप डायरेक्ट ही पुट कर ले, वो भी काम की नहीं आई। उसके बाद हो सकता है अलग-अलग कर ले, वहाँ पर भी प्रॉब्लम आ रही है, वो चीज़ भी सोल्व नहीं होगी, सही है। तो एक काम बन सकता है, मतलब अलग, देखो यहीं पर इसी बात में न्यूमेरिकल का आंसर छिपा हुआ, इसी छोटी सी बात में वो नजर आना जरूरी है आपको। देखो यही, यहीं पर इस चॉइस और इस चॉइस में अंतर क्या था कि हमें ये फैक्टर दिख जाए, मतलब ऊपर वाला, अब कोई इसी बात को ये नहीं कह सकता ऊपर वाला मतलब न्यूमरेटर पूरे का पूरा डी ऑफ समथिंग में कन्वर्ट हो जाए, जैसे वो डी टी या फिर डी जेड समथिंग, इस बात में कन्वर्ट हो जाए, ऊपर वाला डायरेक्ट फैक्टर कन्वर्ट हो जाए, सही है। मतलब एक बार तो अलग-अलग इसलिए किया था ताकि sine x into d x या फिर cos x into d x इस बात से काम चल जाए, लेकिन इस बात से तो इसी बात से न्यूमेरिकल का सॉल्यूशन निकलेगा। तो मतलब एक काम नहीं कर सकते, ये कर लो कि ऊपर वाला मतलब साइन एक्स प्लस पूरे का पूरा समथिंग मतलब डी ऑफ जैसे टी या फिर डी ऑफ डी जेड में बदल जाए, सही है। तो ये पांचवी चॉइस न्यूमेरिकल में देखो हर चॉइस सोचनी जरूरी है। अब ये जितनी फास्ट सोचोगे तो उतना ही फायदा, उतनी जल्दी न्यूमेरिकल सोल्व होगा। ये सारी की सारी चॉइस डिस्कस करनी जरूरी थी, पता तो होना चाहिए आपको क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है इस न्यूमेरिकल में, इस वजह से, सही है। और फिर ये भी पता होना चाहिए कि न्यूमेरिकल का आंसर कहाँ पर छिपा हुआ है, तो इस बात में, ठीक है ना, कि पूरे का पूरा न्यूमरेटर डी ऑफ समथिंग में कन्वर्ट हो जाए, तो इसी से सॉल्यूशन निकलेगा। और यहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है वो आप चेक कर सकते हो, तो इस तरीके से, सही है। और कैसे सॉल्यूशन निकलेगा इस फिफ्थ टाइप से कह सकते हो आप, वो हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे, न्यूमेरिकली इंपॉर्टेंट, सही है। तो इस तरीके से, तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। तब तक के लिए thank you.